जल्दी से सब्सक्राइब करें वारल टेक की चैनल को और बैल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेकनलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज का हमारा वारalt topic हैं कि आप फ्री में कैसे website बना सकती है कैसे अपने domain लेके कैसे website बना सकते हैं तो Second Time को देखने करें तो दूस्तो मैं आज आपको बताओं कि कैसे आप फिरी में website बना सकती है अक्चुली एक sub domain होगा पर एक website आप बना सकते होगे एक अपने particular name से तो आपको Google पर सबसे पहरे सर्च करना है blogger.com जिहां दोस्तों आप सबसे उपर देख पा रहे है blogger.com creator unique and beautiful blog तो उसको आप click करेंगे और उसको open करेंगे open करने के बाद आपको कुछ ऐसा नजर आएगा जहां पर लिखा होगा creator new blog तो उसके आप click करके आगे proceed करेंगे तो आपके देखेंगे कि सबसे उपर title और उसके बाद address तो उस title में आपको जो भी आपको blog जिस बारे में create करना है उसका आपको नाम mention करना होगा तो हम यहां लिखेंगे viral tacky जी है दोस्तों मैं viral tacky के लिए एक नया blog website बना रहा हूं तो लिए मेरको एक उसका domain जो उसका address है वो भी चूज करना है तो मैं वही चूज करता हूं viral tacky.blogspot.com इस blog address is available यहां दोस्तों यह शो कर रहा है कि यह address available है आप इसको use कर सकते हैं अगर यह unavailable होता तो आपको उसको change करके जो available है वो चूज कर सकते हैं तो उसके बाद आपको क करना है create blog यह से click करेंगे और यह थोड़ दिर में आपको दिखा रहा है creating a blog और यह complete होते ही आपका blog create हो जाएगा लिखाया है कि viral tacky blog create successfully उसके पाद आप देख रहे है कि Google आपको suggest कर रहा है कि आप एक domain खरीदे और उसको instantly आप उसके साथ जो आप अभी some domain पर काम कर रहे है तो आप देख सकते हैं आपको कुछ message आई हुए है उन सब को close कर दे यह आपको बता रहा है कि आप Europe पर या फिर जो भी है इस पर comment है जो अगर SMAM डाणेंगे तो आपको notification मिल जाएगी तो आपको देखें अब आपका blog है जो आपका नाम अपने decide किया था उससे एक blog एक website ज आपने title तो mention कर दिया है पर उसकी description mention नहीं करी है description सर्च में आने के लिए एक सबसे best way है जो कि search engine आपको highlight करता है उसके बारे में description दिखाता है कि कि किस के बारे में about किस चीज के बारे में है तो आप सबसे पहले आपने description में अपना एक छोटा सा description जो की search engine के लिए visible के लिए कि search engine में visible हो उसके लिए एक आपको write करना है description तो वो कम से कम डेड़ सू वर्ट्स का होना चाहिए और maximum maximum 500 वर्ट्स का तो सबसे पहले हम देखते हैं हम लिखते हैं viral techie is providing latest tips and tricks for youtube तो आप भी ऐसे कुछ लिख सकते हैं जिसके बारे में आपका blog या website बनाना चाहते ह हो तो आप यहाँ पर description में mention कर देंगे एक छोटा सा description मतलब at least 150 words इतना तो होना चाहिए क्योंकि search engine में आपको approximately 1500 words ही show होते हैं तो आपने यहाँ पर mention कर दिया उसके बाद आपको अपना blog का जो भी changes की हैं उसको आपको save करने होंगे तो save changes आप इस पर click करेंगे और आगे proceed क करेंगे आप जैसे देख रहे हैं कि मैंने लिख दिया है यहाँ पर लिखा हुआ है नीचे 500 character maximum आप उसको आप save कर देंगे अब आप save कर दिया है settings were saved successfully अब आपको क्या करना है अपने search engine को जो उसमें लिखा हुआ है search preference हाँ उसमें भी आपको थोड़े changes कर रहे हैं जिससे क कि आपका ब्लोग search engine में अच्छे से visible हो सके तो आपको यहाँ पर search preference में click करना होगा और यहाँ पर meta tag देख रहे हैं सबसे ऊपर आप उसको description को enable करना है आप जैसे उसमें click करेंगे आएगा enable search description उसको आपको yes करना है yes करने के बाद आपको एक छोटा सा महाँ पर भी एक meta tag लिखना है जो की search engine में आपके exposure को increase कर सके तो आप यहाँ पर description लिखेंगे छोटा सा viral techie is providing latest news about upcoming momiles and tips tricks etc तो ऐसी आपको कुछ अपना लिखना है जैसे मैंने अपने लिख दिया है वैसी आप लिख देंगे यहाँ पर नीचे mention किया हुआ है 150 character maximum इससे ज्यादा नहीं होना चा लिखेंगे crawlers and indexing हाँ दोस्तो Google हर post को index करता है वो कैसे करता है आप यहाँ पर setting change करना है आप देख रहे है custom robots है उसको आप changes करेंगे उसको enable कर देंगे उसके बाद आपको आपको custom robots header text को भी change करना है आप इसको yes करेंगे और home page को all or no dp करेंगे और archies को all or no index करेंगे और ज दोस्तों यह क्या करेंगे आपकी पोस्त को जो सिर्फ जो जरूरत है उन्हीं को index करेंगा useless चीजों को index सर्जिने में नहीं करेंगा तो आप देखते हैं आपका blog create हो गया है और हम चेक करते हैं कि कैसा दिखता है तो दोस्तों यह देखो यहाँ पर मेरा logo आ रहा है जो कि मै यहाँ सब को दिखाई देंगी अगर वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक करें शेर करें और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें मैं अधर बाइब